Welcome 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 guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में। आज हमारी वीकली एक्सपायरी, तो जानेंगे एक्सपायरी में कैसे मूव्स हमें देखने को मिले। मॉर्निंग में मार्केट में हमें करेक्शन दिखाई दी थी, उसके बाद मार्केट में रिकवरी आई और काफी फास्ट रिकवरी हमें देखने को मिली। डे एंड में एक काफी पॉजिटिव क्लोजिंग भी आई मार्केट में। इसमें मेजर कंट्रीब्यूटर्स थे आज पीएसयू बैंक्स, जिसमें काफ़ी अच्छी रैली हमने देखी और ओवरऑल BANKNIFTY को भी राइड किया उन्होंने। तो अब जानेंगे आगे क्या हो सकता है, क्या हमें ब्रेकआउट मिल चुका है, मार्केट कंटिन्यूस अपसाइड ही जाती रहेगी या क्या ओवरऑल ट्रेंड दिखाई दे रहा है मार्केट में, कैसे मूव्स आगे देखने को मिल सकते हैं, जानेंगे पूरा डिटेल एनालिसिस। लेकिन सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए या आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर लें, बहुत ही परफेक्ट एनालिसिस होने वाला है। एंड फिर से लेवल्स ने भी बहुत अच्छे से वर्क किया, स्पेशली BANKNIFTY में। एंड आपको जो एक बहुत सिंपल इंडिकेटर दे रखा है, डेली हम आपको बोलते हैं आप यूज करेंगे आपको ही बेनिफिट होगा, उसने आज भी बहुत ही परफेक्टली वर्क किया, सपोर्ट भी दिया मार्केट को और ओवरऑल ट्रेंड कैच करने में भी आपकी ज़रूर हेल्प की होगी। तो यूज़ कीजिए, नहीं कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। चलिए एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। BANKNIFTY मॉर्निंग में एक्सपेक्टेड था कि थोड़ी करेक्शन आ सकती है मार्केट में और काफ़ी बड़ा बुल रन ऑलरेडी देख चुके थे, तो एक करेक्शन एक्सपेक्टेड थी। तो गैप डाउन हमारी ओपनिंग हुई और उसके बाद भी एक अच्छी करेक्शन आई, ऑलमोस्ट 500 पॉइंट्स की करेक्शन हमें BANKNIFTY में दिखाई दी आज। फिर मार्केट में एक सपोर्ट बनता हुआ दिखे हमें और सपोर्ट लेवल इंट्राडे बन रहा था 34,200 और उससे थोड़ा अबव हमने सपोर्ट लेके एक रिवर्सल आते हुए देखा मार्केट ने और एक काफ़ी अच्छा शार्प बाउंस आया जहां मार्केट ने बहुत ईजिली लेवल्स को ब्रेक किया। 34,450 आप देखिए 5 मिनट्स में ही कितनी शार्प कैंडल बनी है और क्लियरली लेवल ब्रेक हो गया और हमें यहाँ पे कंफर्मेशन कैंडल्स भी मिल चुकी थी। तो हमें नेक्स्ट लेवल तक जाना चाहिए। नेक्स्ट लेवल भी मार्केट ने बहुत ईजिली ब्रेक कर दिया। आप देखिए continuous up trend, next level भी मार्केट ने बहुत ईजिली ब्रेक कर दिया। एंड फाइनली मार्केट ने जाकर रेजिस्टेंस कहाँ ली, 35,000 पे, जो आपको अगर याद हो बताया था कि हमें फ्रेश ब्रेकआउट BANKNIFTY में कब मिलेगा जब हम 35,000 को ब्रेक करेंगे। तो इसके बाद मार्केट में इतनी शार्प रिकवरी के बाद ऑलमोस्ट 800 पॉइंट्स की कंटिन्यूस रैली देखने के बाद, जहां बीच में ही हमें सुपर ट्रेंड ने बाय सिग्नल दे दिया था, क्लियरली उसने बता दिया था कि मार्केट में अप ट्रेंड है, तो वो भी आपको हेल्प कर रहा था। इसके अलावा लेवल पे फिर हम 35,000 पे जाके मार्केट में रुकते हैं, वहां पे मार्केट ने रेजिस्टेंस ली। देखिए 34,800 लेवल क्लियरली हमने ब्रेक तो कर दिया था, तो इसने एज अ रेजिस्टेंस का वर्क तो नहीं किया। स्लाइटली यहाँ पे एक दो रेड कैंडल दिख रही है, पर बहुत इजीली इसने ब्रेक कर दिया, लेकिन इसने परफेक्टली आप देखिए सपोर्ट का वर्क किया। 35,000 पे पहले मार्केट ने रेजिस्टेंस ली, लेकिन जब भी वहां से डिप आया तो 34,800 ने बहुत परफेक्टली मार्केट को सपोर्ट दिया। देखिए आप 200 पॉइंट्स की करेक्शन आई और बिल्कुल 34,800 पे हमें फर्स्ट टाइम सपोर्ट मिला, फिर बाउंस आया मार्केट में, फिर दोबारा जब डिप आया फिर से मार्केट को 34,800 ने सपोर्ट दिया, क्योंकि अब ये लेवल एज अ सपोर्ट था। सुपर ट्रेंड भी यहीं पे सपोर्ट बना रहा था, डबल कंफर्मेशन थी यहाँ पे सपोर्ट की और मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लिया। एंड फाइनली जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल था ब्रेकआउट के लिए 35,000 ब्रेक हुआ और उसके बाद हमने कंटिन्यूस फर्दर रैली भी देखी 400 पॉइंट्स की। और BANKNIFTY में मेजर कंट्रीब्यूटर्स आज थे पीएसयू बैंक्स, एसबीआई बैंक के रिजल्ट्स थे। इसकी वजह से ओवरऑल पीएसयू बैंकिंग सेक्टर ने बहुत अच्छे से परफॉर्म किया। 5-6% की रैली हमें ज़्यादातर स्टॉक्स में पीएसयू बैंक्स में दिखाई दी और उसी वजह से हमें ये शार्प अप मूव देखने को मिला और हमने ऑलमोस्ट हाई लगाया 35,400। तो हमें ब्रेकआउट बिल्कुल मिल चुका है BANKNIFTY में, क्योंकि हमारा लेवल था 35,000 ब्रेक का, वो हम ब्रेक कर चुके हैं, ब्रेकआउट हमें मिल चुका है। तो अब एक्सपेक्टेड है कि और फर्दर रैली हमें देखने को मिल सकती है। ओवरऑल फर्स्ट इसमें जो मेजर टारगेट होगा अब वो होगा 36,000। तो मिड में क्या कोई लेवल दिख रहा है? मिड में एक लेवल ही दिख रहा है जिसके पास हम क्लोज हुए हैं और ज़्यादा लेवल्स अभी नहीं दिख रहे हैं BANKNIFTY में, जो हमारे सपोर्ट एंड रजिस्टेंस में इंट्राडे में ज़्यादा हेल्प करेंगे, क्योंकि बिल्कुल फ्रेश लेवल है तो इतना कोई ज़्यादा लेवल्स नहीं है मिड में। तो एक लेवल जो अभी दिख रहा है वो है 35,350, ठीक है, इसी के आसपास मार्केट क्लोज हुई है। 5,000 अब बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन जाता है इस कंटिन्यूस रैली के लिए। तो 35,000 अगर मार्केट होल्ड करती है तो 36,000 तक हम इजीली जा सकते हैं। बीच में एक ही लेवल है, बहुत सारे हमें लेवल नहीं दिख रहे। 35,350 एक लेवल होगा जहां पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मार्केट आपको लेता हुआ दिखेगी। सिंपली लेवल्स को फॉलो कीजिए, नहीं कर पा रहे हैं तो आपको बहुत सिंपल इंडिकेटर दे रखा है यार, बहुत सिंपल है वो। हाँ, इसके अलावा एक और अनाउंसमेंट थी, हम जो फेब वाला Hedging बैच है वो शुरू करेंगे अराउंड 15 फेब से, और आपके लिए एक स्पेशल ऑफर है अभी आस्था में। अगर आप नॉर्मली अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको 200 रुपीज़ चार्ज लगते हैं, लेकिन 3 डेज़ के लिए आप लोगों के लिए एक स्पेशल ऑफर लाया है कि अगर 3 डेज़ के लिए, यानी आज फोर्थ है, फोर्थ से सिक्स्थ फेब के बीच में आप कभी भी हमारे लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको अकाउंट ओपनिंग फ़ी सिर्फ 50 रुपीज़ देनी पड़ेगी, 150 का आपको डिस्काउंट मिलेगा। एंड इसमें सेकंड बेनिफिट क्या है आपका कि आपको 1 वीक फ्री में Hedging सीखने को मिलेगी, जिसमें हम लाइव मार्केट ट्रेड्स के साथ आपको Hedging सिखाएंगे एंड वो हम स्टार्ट करेंगे फिफ्टींथ फेब से, ठीक है। तो अगर आप उसका पार्ट बनना चाहते हैं, डबल बेनिफिट है आपको, ऑलरेडी आपको डिस्काउंटेड रेट में हम अकाउंट दिला रहे हैं और ये सिर्फ 3 दिन के लिए है, उसके बाद ये नहीं होगा। लास्ट टाइम डिस्कशन के साथ हम ये सेवन डेज़ के लिए ऑफर ला पाए थे, लेकिन अब ज़्यादा बार ये ऑफर नहीं मिलता है। तो फाइनली इस बार सिर्फ थ्री डेज़ के लिए ऑफर मिला है कि आप थ्री डेज़ में अगर अकाउंट ओपन करते हैं हमारे लिंक के थ्रू आस्था में, तो आपको अकाउंट ओपनिंग में एक स्पेशल डिस्काउंट मिलेगा। मेन बेनिफिट क्या है Astha Account का, कि आप कम मार्जिन के साथ ऑप्शन सेलिंग कर सकते हैं इंट्राडे में विद Hedging, ठीक है। एंड ऑप्शन सेलिंग आपको काफ़ी ज़्यादा सेफ्टी प्रोवाइड करती है नॉर्मल ट्रेड से ऑप्शन में। तो अगर आपका ऑप्शंस में लॉस हो रहा है तो आप Hedging को ज़रूर सीखिए एंड इसका बेनिफिट उठाइए। ये आपको सेफ एंड रेगुलर प्रॉफिट बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो ये अनाउंसमेंट थी, आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। कोई भी क्वेरी होती है आप मुझे टेलीग्राम पे कर सकते हैं एंड आफ्टर अकाउंट ओपनिंग भी आप मुझे टेलीग्राम पे अपडेट कर देना, मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा जो हमारा Hedging ग्रुप है फेब वाला। चलिए एनालिसिस पार्ट पे फिर से आ जाते हैं। तो ओवरऑल अब क्या दिख रहा है मार्केट में, हमने एक फ्रेश ब्रेकआउट देखा है मार्केट में, थर्टी फाइव थाउजेंड ब्रेक हो चुका है, तो मार्केट ऐसे ही कंटिन्यूस रैली कर सकता है। लेवल्स क्या होंगे, रेट लेवल है थर्टी फाइव थ्री फिफ्टी एंड उसके बाद सीधा थर्टी सिक्स थाउजेंड मिड में हमें कोई लेवल्स नहीं दिख रहे हैं, तो उसके लिए आप अदर इंडिकेटर्स यूज कर सकते हैं। ओवरऑल एक बुलिश व्यू पॉइंट है अब BANKNIFTY में, क्योंकि हमें ब्रेकआउट मिल चुका है। लेवल्स सीधा अब हमारा मेजर टारगेट होगा थर्टी सिक्स थाउजेंड एंड मिड में लेवल भी मैंने आपको ये बता दिया थर्टी फाइव थ्री फिफ्टी। सपोर्ट अब क्या हो जाते हैं, ये हमारे रेजिस्टेंस लेवल है। सपोर्ट क्या है थर्टी फाइव थाउजेंड, अब बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन चुका है मार्केट में, क्योंकि यहीं से हमें ब्रेकआउट मिला है। तो फर्स्ट इमीडिएट मेजर सपोर्ट होगा थर्टी फाइव थाउजेंड, तो यहाँ से मार्केट डिप के साथ बाउंस ले सकती है। जब तक मार्केट इसे होल्ड कर रही है तो हमारा टारगेट होना चाहिए थर्टी सिक्स थाउजेंड। तो सपोर्ट थर्टी फाइव थाउजेंड एंड उसके बाद थर्टी फोर एट हंड्रेड, जिसने इंट्राडे भी बहुत परफेक्टली वर्क किया। देखिए कितना परफेक्टली मार्केट को सपोर्ट दिया इसने एंड उसके बाद सपोर्ट लेवल आ जाता है थर्टी फोर थाउजेंड फोर फिफ्टी। ये तीनों हमारे BANKNIFTY में सपोर्ट लेवल्स होने वाले हैं। ये ओवरऑल BANKNIFTY का एनालिसिस हो चुका है। अब चल लेते हैं निफ्टी पे कि वहां क्या देखने को मिला मार्केट में। ओवरऑल तो BANKNIFTY ही निफ्टी को राइड कर रही थी। BANKNIFTY में पीएसयू बैंक्स की वजह से निफ्टी में भी हमें काफी अच्छी रिकवरी दिखाई दी थी। निफ्टी में भी almost similar type of move हमें देखने को मिले। मॉर्निंग में एक डिप आया, जैसा बताया था कि डिप आ सकता है मार्केट में, लेकिन बहुत बड़ा ऐसा नहीं होगा कि कोई क्रैश आने वाला है, स्मॉल डिप आ सकता है। वैसा ही डिप हमें मॉर्निंग में देखने को मिला। मॉर्निंग लेवल से पहले या लेवल को टेस्ट नहीं किया, नहीं लोअर लेवल फोर्टीन सेवन हंड्रेड को, उससे पहले ही मार्केट ने सपोर्ट लिया और उसके बाद एक क्लियर कट अपसाइड ट्रेंड हमें देखने को मिला। निफ्टी में हमें ज़्यादा लेवल्स पे आज वर्क करती हुई नहीं दिखी मार्केट, क्योंकि मेजॉरिटी क्या था, आज BANKNIFTY निफ्टी को राइड कर रही थी। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो मार्केट में जब ये अप ट्रेंड आया फोर्टीन एट हंड्रेड पे मार्केट ने थोड़ा टाइम स्पेंड किया एंड फाइनली ये ब्रेक होने के बाद तो एक कंटिन्यूस अप मूव देखने को मिला, जहां मार्केट ने फोर्टीन एट एट्टी को भी ब्रेक किया, फोर्टीन नाइन हंड्रेड भी ऑलमोस्ट हमने टेस्ट किया था आज। BANKNIFTY की तरह निफ्टी में भी हमें ब्रेकआउट मिल चुका है एंड हमारे लिए फिफ्टीन ओपन हो जाता है अब टारगेट। BANKNIFTY में अभी इमीडिएट आपको जो इंपॉर्टेंट लेवल याद रखना है, अभी अगर कल मार्केट 14,880 जो लेवल है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। कल मार्केट अगर इसको बेस बनाती है तो हमें क्लियर कट अपसाइड ट्रेंड दिखाई देगा। BANKNIFTY में दो हमारे पास लेवल्स हैं कि 14,880 के बाद हमारा नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल होगा 14,950 एंड उसके बाद आ जाता है 15,000 हमारा फाइनल अल्टीमेट टारगेट। ठीक है, तो BANKNIFTY 14,880 को अगर होल्ड करती है तो हमें 15,000 तक मार्केट ईजिली जाता हुआ दिख सकती है। 15,000 हमारा मेजर टारगेट होगा। मिड में स्मॉल सी रेजिस्टेंस है 14,950, लेकिन मेजर टारगेट हमारा 15,000 होने वाला है अगर मार्केट 14,880 को होल्ड करती है। ये हमारे यानी रेजिस्टेंस लेवल हो चुके हैं मेजर, जिसमें हमारा टारगेट 15,000 ही होगा। सपोर्ट का मिल रहा है, सपोर्ट अब मार्केट में 14,800 लेवल पे काफ़ी मेजर सपोर्ट बन जाता है। जैसे BANKNIFTY में 35,000 है, वैसे ही निफ्टी में 14,800 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन जाता है मार्केट में। ठीक है, ये लेवल्स आपको याद रखने हैं। इमीडिएट सपोर्ट 14,800 पे है, उसके बाद 14,760, लेकिन 14,760 पे हमें कोई ज़्यादा वर्क करता हुआ दिख नहीं रही है, तो माइनर ये लेवल है। मेजर इसके बाद 14,700 पे ही हमें सपोर्ट दिख रहा है। ओवरऑल ब्रेकआउट मिल चुका है बोथ में, तो बोथ में बुलिश व्यू पॉइंट है और दोनों के लिए टारगेट क्या होगा 36,000 BANKNIFTY में एंड निफ्टी में 15,000। ये ओवरऑल हमारे टारगेट्स हैं। जब यहाँ मार्केट आएगी फिर दोबारा एनालाइज करेंगे कि क्या फर्दर हमारे टारगेट्स हो सकते हैं, लेकिन अभी के लिए यही मेजर टारगेट्स दिख रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये था आज का ओवरऑल एनालिसिस। कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आस्था का अकाउंट ज़रूर ओपन कर ले, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। मार्जिन बेनिफिट मिल रहा है, डिस्काउंट अकाउंट ओपनिंग मिल रही है, साथ में आपको Hedging सीखने को मिल रही है, तो इतना सब कुछ आपको मिल रहा है, तो ज़रूर उस अकाउंट को आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.